Hello and welcome back to my channel Anurag law classes. और आज हम पढ़ेंगे Indian partnership act 1932। हम Indian partnership act 1932 में जो भी इम्पोर्टेंट प्रोविजंस हैं उन सबको आज कंप्लीट कर लेंगे। तो हमारा जो Indian partnership act है ये होल ऑफ इंडिया में अप्लाई होता है। हमारा जो partnership act है ये पूरे भारत में अप्लाई होता है और ये 10 अक्टूबर 1932 को लागू हो गया था, मगर इसका जो सेक्शन 64 था वो 10 अक्टूबर 1932 के बाद लागू हुआ है। ये जो हमारा partnership act है, ये हमारा जो partnership act है वो इंग्लिश partnership act 1980 के ऊपर बेस्ड है। अब हम आ जाते हैं सेक्शन 4 पे। सेक्शन 4 हमें बताता है पार्टनरशिप के बारे में। ठीक है, पार्टनरशिप क्या होता है? तो पार्टनरशिप जो होती है रिलेशनशिप होती है किन्हीं पर्सन्स के बीच जो कि एग्री किए हों एक साथ प्रॉफिट शेयर करने के लिए, है ना, तभी वो पार्टनरशिप कहलाएगी। ठीक है, सेकंड इसमें होता है कि जो भी पर्सन पार्टनरशिप के अंदर आ जाता है वो पार्टनर कहलाता है। ठीक है, थर्ड जो है पॉइंट इसमें, ये एक कलेक्टिव होता है। ठीक है, फर्म का ये एक कलेक्टिव होता है पार्टनर्स का। आगे आ जाते हैं, फर्म का जो नाम होता है, फर्म का जो नाम होता है वो उसी नाम से होता है जिस नाम से बिजनेस किया जाता है। ठीक है, अब इसके हम एसेंशियल्स पढ़ लेते हैं। पार्टनरशिप करने के लिए क्या-क्या एसेंशियल ज़रूरी है। तो कम से भी कम दो पर्सन होने चाहिए उसमें, और पर्सन जो है कॉम्पिटेंट टू कॉन्ट्रैक्ट होना चाहिए। अभी मैंने पिछली वीडियो में कॉन्ट्रैक्ट पढ़ाया था, कॉम्पिटेंट टू कॉन्ट्रैक्ट है हमारा सेक्शन 11 में। ठीक है, अगर आपने मेरी पिछली कॉन्ट्रैक्ट की वीडियो नहीं देखी है तो आप उसे देख सकते हैं। और पर्सन जो है वो नेचुरल या आर्टिफिशियल भी हो सकता है। तो मैंने नेचुरल और आर्टिफिशियल पर्सन के बारे में भी बताया था, आप उसे भी देख सकते हैं। एग्रीमेंट जो होता है पार्टनर्स के बीच वो ओरल में या राइटिंग में हो सकता है, या फिर एक्सप्रेस भी हो सकता है, या इम्प्लाइड भी हो सकता है वो। ठीक है, एक्सप्रेस ऐसे होता है कि आप जब मुंह से कहते हैं, मैं आपको फॉर एग्जांपल बता देता हूँ कि एक्सप्रेस और इम्प्लाइड का मतलब क्या होता है। तो एक्सप्रेस में तो आप जब अपने मुंह से कह देते हैं, बाय माउथ आप कह देते हैं या किसी तरीके से कह देंगे, माउथ कह देंगे या रिटन तरीके से, तो वो एक्सप्रेस होता है। अब इम्प्लाइड क्या होता है, इम्प्लाइड में इम्प्लाइड में क्या होता है, जैसे आप मोची के जाते हैं और मान लीजिए आप मोची के जाके अपना पैर उसके सामने रख देते हैं, है ना। मान लीजिए आप मोची के गए और मोची के जाके आपने उसके सामने अपना शू रख दिया, तो इसमें क्या होगा, मोची फिर उस शू का क्या करेगा, उस पर वो पॉलिश ही करेगा, ठीक है। तो ये हो जाता है एक तरीके का इम्प्लाइड, आप समझ रहे हैं ना, तो ये इम्प्लाइड हो जाता है। अब आ जाते हैं आगे agreement to share profit of business. जैसे मैंने आपको बताया था कि वो जो पार्टनर्स होते हैं वो एग्रीमेंट करते हैं प्रॉफिट शेयर करने के लिए, और जो बिजनेस होता है, जो बिजनेस होता है उन पार्टनर्स द्वारा ही वो चलाया जाता है, ठीक है, उन्हीं पार्टनर्स द्वारा वो चलाया जाता है। इसमें दो एसेंशियल बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें जो दो एसेंशियल है ये, एक तो मेंबर जो होता है हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली का जो मेंबर होता है, और उसमें जो उनकी फैमिली बिजनेस करती है एक साथ टुगेदर, जब वो एक, हिंद, एक हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली जब एक साथ बिजनेस करती है तो उनके जो बीच के जो मेम, जो फैमिली मेंबर्स होते हैं वो कभी भी पार्टनर्स नहीं होते, ये इम्पोर्टेंट है। और बर्मीज़ बुद्धिस्ट हस्बैंड और वाइफ अगर एक साथ मिलके बिजनेस कर रहे हैं तो वो भी पार्टनर नहीं कहलाए जाएंगे, ठीक है। अब हम आ जाते हैं सेक्शन सेवन पे। सेक्शन सेवन हमें बताता है पार्टनरशिप एट will. तो पार्टनरशिप एट will में हमें बता रखा है कि जहाँ पे कोई भी प्रोविज़न नहीं होता कॉन्ट्रैक्ट में कि उस पार्टनरशिप का क्या ड्यूरेशन होगा, है ना। जहाँ पे उस, जहाँ पे मान लीजिए दो पार्टनर्स ए और बी ये पार्टनरशिप करना चाहते हैं, ठीक है, और ये जो कॉन्ट्रैक्ट करते हैं उस कॉन्ट्रैक्ट में कोई भी ड्यूरेशन नहीं होता है कि इस पार्टनरशिप को हम कितने सालों तक चलाएंगे। तो उस पार्टनरशिप को हम पार्टनरशिप एट will कहते हैं। इसमें जो हमारा partnership at will section seven में दूसरा जो एसेंशियल पॉइंट है वो है कि जो पार्टनरशिप का सर्वाइवल होता है वो पार्टनर की विलिंगनेस के ऊपर डिपेंड करता है कि पार्टनर्स कब तक उस पार्टनरशिप को आप चलाना चाहते हैं। और पार्टनरशिप एट will कभी भी डिसॉल्व हो सकती है, किसी भी टाइम, एनी टाइम कभी भी पार्टनरशिप एट will dissolve हो सकती है, ठीक है। और जैसे ही कोई पार्टनर क्या क्या कहते हैं इसमें नोटिस दे देता है बाकी सब पार्टनर्स को, तो उस टाइम पे वो डिसॉल्व हो सकती है पार्टनरशिप एट will, but ये नोटिस दे के ही डिसॉल्व होगी। और पार्टनरशिप एट will तब डिसॉल्व होती है जैसे ही नोटिस ऑफ टर्मिनेशन आता है। जब मान लीजिए पार्टनरशिप एट will में मान लीजिए दो पर्सन है ए और बी, ठीक है, इनके बीच पार्टनरशिप थी, मगर अब ये इसे डिसॉल्व करना चाहते हैं और इनकी पार्टनरशिप एट will की थी पार्टनरशिप, और अब ये इन्हें इसे डिसॉल्व करना चाहते हैं। तो जैसे ही बी ए को नोटिस देगा, जैसे ही बी ए को नोटिस देगा तभी, और बी ने नोटिस दे रखा है कि मैं पंद्रह दिन बाद इस पार्टनरशिप को डिसॉल्व करना चाहता हूँ, तो बी नोटिस दे देता है पंद्रह दिन का। अब ए या तो तभी उस नोटिस को एक्सेप्ट करके उस पार्टनरशिप को डिसॉल्व कर सकता है, मगर, अ, मगर, अ, अगर ए क्या कहते हैं पंद्रह दिन तक कोई नोटिस का रिप्लाई नहीं करता है तो पंद्रह दिन के बाद ये जो पार्टनरशिप एट will है ये डिसॉल्व हो जाएगी। ठीक है, आगे आ जाते हैं। अगर, और इसमें हमारा जो नेक्स्ट पॉइंट है, जो पार्टनरशिप डीड होती है, अगर इसमें बता रखा है कि टर्मिनेशन जो है म्यूचुअल एग्रीमेंट दी कर द्वारा किया जाएगा, तो उस म्यूचुअल एग्रीमेंट के टाइम पे अगर आप सिर्फ, तो मैं आपको बता रहा था कि अगर पार्टनरशिप will में, अगर, अ, पार्टनरशिप डीड में, अगर पार्टनरशिप डीड में, अ, पार्टनर्स ने, अगर पार्टनरशिप डीड में पार्टनर्स ने, अ, अगर ये लिख रखा है कि हम सिर्फ म्यूचुअल एग्रीमेंट द्वारा ही पार्टनरशिप को डिसॉल्व करेंगे, तो अगर आ, अगर क्या कहते हैं आप नोटिस भी दे देंगे तो भी ये पार्टनरशिप डिसॉल्व नहीं होगी। ये पार्टनरशिप तभी डिसॉल्व होगी जब पार्टनर्स का विल होगा इसे डिसॉल्व करने का। और इसमें एक बात और बता रखी है, जो पार्टनरशिप एट will होता है वो तभी के तभी डिसॉल्व हो जाती है। कब? जब किसी एक पार्टनर की डेथ हो जाए या फिर वो पार्टनर के इंसेन हो जाए तब। अब मैं आपको इस पॉइंट का एग्जांपल के द्वारा समझा देता हूँ पार्टनरशिप एट will, will का, कि मान लीजिए ए, बी और सी ये तीन पार्टनर्स हैं और इन्होंने पार्टनरशिप एट will करा है। अब इन्होंने पार्टनरशिप एट will कर दिया है। अब सी कहता है कि मैं जो है आपको नोटिस दे देता हूँ। इन्होंने ए और बी को नोटिस दे दिया कि, आ, कि मैं जो है इस पार्टनरशिप को डिसॉल्व करना चाहता हूँ। मगर इन्होंने जब पार्टनरशिप करी थी ए, बी और सी ने, इन्होंने पहले ही एक म्यूचुअल एग्रीमेंट बना लिया था कि हम इस पार्टनरशिप को पार्टनरशिप एट will बना रहे हैं। ठीक है, तो ए जो सी ने नोटिस दिया है इस पे कोई फ़ायदा नहीं होगा सी के नोटिस देने का। ए और बी का जब तक कंसेंट नहीं आ जाता कि ये भी डिसॉल्व करना चाहते हैं तब तक पार्टनरशिप एट will को आप डिसॉल्व नहीं कर सकते हैं। और यहीं पे ही अगर सी की डेथ हो जाए, यहीं पे ही अगर सी की डेथ हो जाए तो ये जो डेथ होगी ये पार्टनरशिप एट will को तुरंत ही डिसॉल्व कर देगी।
ठीक है, अगर आपको समझ आ रहा है तो आप मेरी वीडियो को लाइक कर सकते हैं। सेक्शन नाइन में हमें बता रखा है ड्यूटीज़ ऑफ पार्टनर्स। तो ड्यूटीज़ ऑफ पार्टनर्स क्या होती हैं ये हमें सेक्शन नाइन में बता रखी है। Carry on business of the firm to the greatest common advantage. तो पहला ही इसमें ड्यूटी बता रखी है कि बिजनेस को चलाना ग्रेटेस्ट कॉमन एडवांटेज के लिए, ठीक है, सबकी एडवांस, सबके लिए मतलब प्रॉफिट कमाने के लिए बिजनेस चलाना और अपने पार्टनर्स के साथ जस्ट और फेथफुल रहना है पार्ट दूसरे पार्टनर्स को, और ट्रू अकाउंट्स दिखाने हैं जिसमें कि पूरी की पूरी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की जाए। और इसमें पार्टनरशिप पार्टनर्स जो हैं और इस लीगल लीगल रिप्रेजेंटेटिव को भी सारे के सारे ट्रू अकाउंट्स और जो भी सारी सही बातें हैं उसे दिखाना होता है पार्टनर्स को। और जो भी पार्टनर्स होते हैं, इसमें आगे पढ़ लेते हैं कि जो भी पार्टनर्स होते हैं वो तुरंत ही इंडेमनीफाई कर देंगे अगर मान लीजिए कोई कोई भी लॉस होता है पार्टनर्स पार्टनरशिप को या बिजनेस को कोई भी अगर लॉस होता है तो दूसरे पार्टनर जो है उस बिजनेस जो दूसरे पार्टनर्स हैं वो अपनी पार्टनरशिप को इंडेमनीफाई भी कर सकते हैं। अब हम अपने पार्टनर्स के राइट्स पढ़ लेते हैं। तो पार्टनर्स के पास दो राइट है। तो पार्टनर जो है, पार्टनर को है, एक तो कोई है कि जो बिज़नेस क्या हो रहा है, कि बिज़नेस की एक्टिविटी क्या हो रही है उसमें ध्यान रखना है, और free access to all record के हर पार्टनर को सारे रिकॉर्ड फ्री में दिखाए जाने चाहिए, चाहे वो कोई सी भी बुक्स हो, अकाउंट्स हो बिजनेस का, वो सब कुछ दिखाना चाहिए। आगे आ जाते हैं। तो पार्टनर्स के जो हम पढ़ रहे थे, राइट्स पढ़ रहे थे, तो अब हम आगे के राइट्स पढ़ लेते हैं। पार्टनर्स जो है वो एंटाइटल होता है सभी इंटरेस्ट के लिए जो कि उस, उसने कैपिटल में जो उसने बिजनेस के लिए जो कैपिटल लगाई थी उसके लिए जो भी इंटरेस्ट होगा वो उसके लिए लायबल होता है। और ये जो इंटरेस्ट होता है ये इंटरेस्ट प्रॉफिट में से दिया जाता है। पार्टनर्स जो है इंडेमनीफाई करते हैं फर्म को अगर अगर पार्टनरशिप फर्म को कोई लॉस हो जाता है, और पार्टनर्स के पास पावर होती है इमरजेंसी के टाइम पे कि जो भी जो भी पार्टनरशिप को लॉस हुआ है उसको वो बियर कर सकते हैं। पार्टनर्स के पास एक और राइट होता है कि वो रिटायर भी हो सकते हैं, और वो रिटायर कैसे होते हैं, जब वो नोटिस दे देते हैं उसके बाद। और पार्टनर्स को ये भी राइट रहता है कि वो पार्टनरशिप से एक्सपेल नहीं किए जाए, मतलब निकाले ना जाए पार्टनरशिप में से, और बिजनेस को चलता रहने दें, कंटिन्यू करें वो अपनी पार्टनरशिप को। आगे के राइट्स पढ़ लेते हैं। अगर अगर कोई मान लीजिए कोई मान लीजिए डिस्प्यूट हो जाता है बिजनेस से रिलेटेड, तो ये डिसाइड किया जाएगा, वो डिसाइड कैसे किया जाएगा, वो मेजॉरिटी द्वारा डिसाइड किया जाएगा। अगर मान लीजिए कोई डिस्प्यूट हो जाता है तो वो पार्टनर्स की मेजॉरिटी द्वारा, वो पार्टनर्स की मेजॉरिटी द्वारा उसे डिस्कस किया जाएगा और उसमें जो भी ओपिनियन होगा वो ओपिनियन जो है पार्टनर्स अपना एक्सप्रेस करेंगे और फिर जो भी डिस्प्यूट हुआ था उसके ऊपर वो अपना डिसीजन देंगे। और जो भी और जो भी मान लीजिए बिज़नेस किया जा रहा है तो उसमें पहले पार्टनर्स की पार्टनर्स की कंसेंट की ज़रूरत रहेगी। अगर आप, अगर पार्टनर्स की कंसेंट नहीं हुई तो कोई भी बिज़नेस नहीं किया जाएगा। ठीक है, आगे पढ़ लेते हैं सेक्शन 19। सेक्शन 19 में हमें बता रखा है इम्प्लाइड और एक्सप्रेस अथॉरिटी। तो इम्प्लाइड अथॉरिटी क्या होती है और एक्सप्रेस अथॉरिटी क्या होती है, ये हमें सेक्शन 19 बताता है Indian partnership act का। Act done in normal course of business and in usual way and done for the firm. तो ये हो जाती है इम्प्लाइड अथॉरिटी। इसमें बता रखा है कि जो भी एक्ट किया जाएगा बिजनेस के नॉर्मल कॉज में तो ये जो है इम्प्लाइड अथॉरिटी मानी जाएगी। जो भी यूजुअल वे होता है, जैसे मान लीजिए आपका, आपकी शॉप है, शूज़ की शॉप है आपकी, तो आप उसमें जूते रखेंगे। अगर आपने उसमें जूते की जगह लिकर रख रखी है तो वो इम्प्लाइड अथॉरिटी नहीं होगी। अगर आपने शू रख रखा है तो ही वो इम्प्लाइड अथॉरिटी होगी। ठीक है, एक्सप्रेस अथॉरिटी आपको बता रखी है कि ये अथॉरिटी स्पोकन वर्ड्स या रिटन द्वारा एक्सप्रेस की जाती है, तो ये एक्सप्रेस अथॉरिटी हो जाती है। इम्प्लाइड अथॉरिटी में जो पार्टनर्स होते हैं वो एक्ट करते हैं पार्टनर्स, पार्टनरशिप फर्म के लिए, और ये अथॉरिटी उनको एक साथ बांधे रखती है। और ये जो अथॉरिटी होती है ये इम्प्लाइड इसलिए ही कही जाती है क्योंकि ये एक सब, एक सब पार्टनर्स को इम्प्लाइड करी, करे रखती है। इम्प्लाइड अथॉरिटी जो है पार्टनर्स को कुछ पावर्स देता है और कुछ पावर्स वो नहीं देता है। तो जो इम्प्लाइड अथॉरिटी है जो पावर्स नहीं देता है हम वो पढ़ लेते हैं। इसमें हमें छः पावर्स जो है वो बता रखे हैं कि एक तो वो कोई डिस्प्यूट नहीं सबमिट कर सकता है। पहला, पहला अगर पार्टनर्स को मान लीजिए, मान लीजिए कोई डिस्प्यूट अराइज हो जाता है तो वो अब एक मान लीजिए तीन पार्टनर है ए बी और सी। अब कोई डिस्प्यूट अराइज हो जाता है तो सिर्फ सी ही जाके डिस्प्यूट को सबमिट नहीं कर सकता है कोर्ट में, उसे पहले ए और बी की भी कंसेंट लेनी पड़ेगी। Open a bank account on behalf of the firm, तो जैसे कि मैंने अभी आपको बताया कि वो बैंक में अपना अकाउंट नहीं खोल सकता है, सी बैंक में अपना अकाउंट नहीं खोल सकता है और किसी से भी वो कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर सकता है सी खुद जाके।
इसमें हमें आगे बता रखा है कि जो अगर मान लीजिए पार्टनर है वो कोई भी सूट या प्रोसीडिंग को विड्रॉ नहीं कर सकता है अकेले जाके, और ना ही वो किसी ट्रांसफ़र कर सकता है इमूवेबल प्रॉपर्टी को जो कि फर्म से बिलोंग करती है, और वो भी किसी वो और जो पार्टनर है वो किसी और पार्टनरशिप में एंटर नहीं हो सकता है बिना पार्टनरशिप की इजाज़त के on the behalf of firm. अब अब पढ़ लेते हैं सेक्शन 25 लाइबिलिटी ऑफ पार्टनर्स के पार्टनर्स की क्या लाइबिलिटी होती है। एक हर जो पार्टनर होता है, एवरी पार्टनर, जो भी जितने भी पार्टनर होते हैं पार्टनरशिप में, वो लाइबल होते हैं जॉइंटली। उनकी सबकी जो लाइबिलिटी होती है वो जॉइंट लाइबिलिटी होती है, और वो उनका जो भी एक्ट होता है और उनका जो भी एक्ट होता है वो दूसरे पार्टनर्स के ऊपर इफ़ेक्ट रखता है। ठीक है, इसमें हम सेक्शन 32 पढ़ लेते हैं। 32 में हमें बता रखा है रिटायरमेंट ऑफ पार्टनर। तो पार्टनर जो है रिटायर भी हो सकता है, या तो पार्टनर क्या कहते हैं, अगर मान लीजिए पार्टनर जो है विड्रॉ कर लेता है पार्टनरशिप से, या फिर या फिर उस पार्टनरशिप को डिसॉल्व कर लेता है, तो ये ये रिटायरमेंट नहीं कहा जाएगा। ठीक है, पहला पॉइंट तो हमें रिटायरमेंट में ये बता रखा है कि अगर पार्टनर जो है अपने आप को विड्रॉ कर लेता है और पार्टनरशिप को डिसॉल्व कर देता है तो ये रिटायरमेंट नहीं कहा जाता है। सेकंड हम पढ़ लेते हैं कि पार्टनर जो है रिटायर कैसे कैसे हो सकता है। तो पार्टनर जो है एक तो अपनी will pay retire हो सकता है, जब उसका मन करेगा तब वो रिटायर हो सकता है, नोटिस दे के सारे जितने भी पार्टनर हैं, जितने भी एग्जिस्टिंग पार्टनर हैं, उन सबको वो नोटिस दे सकता है। और ये जो है एक एक्सप्रेस एग्रीमेंट होता है पार्टनर से, जब वो पार्टनर्स को देता है, और इस पार्टनर्स में हर एक पार्टनर्स की कंसेंट होना ज़रूरी होती है, तभी वो पार्टनर रिटायर हो सकता है। सेक्शन 33 में हमें बता रखा है एक्सपल्शन, कि पार्टनर्स को एक्सपल कब कर, एक्सपेल आप कब कब कर सकते हैं, कब आप पार्टनर को पार्टनरशिप से कब निकाल सकते हैं ज़बरदस्ती। तो ये तीन कंडीशन पे ही हो सकता है। पहली कंडीशन जो है हमें दे रखी है कि ये अगर पार्टनरशिप की इंटरेस्ट के ख़िलाफ़, अगर मान लीजिए तीन पार्टनर हैं ए बी और सी, और सी कोई अनलॉफुल एक्टिविटी करता है, ठीक है, तो ए और बी उसे पार्टनरशिप से बाहर निकाल सकते हैं। या फिर दूसरा इसमें नोट और इस एक्सपल्शन के लिए पार्ट उस सी को आपको नोटिस देना पड़ेगा, नोटिस देना पड़ेगा, ठीक है। और जो अपॉर्चुनिटी होती है उस पार्टनर को, जो सी पार्टनर है उसे ए और बी एक बार अपनी बात कहने का भी मौका देंगे, तभी वो एक्सपेल किया किया जा सकता है। अगर मान लीजिए जो ए और ए बी और सी ने ए और ए बी और सी ने इन तीन कंडीशन को नहीं माना तो वो जो एक्सपल्शन होगा वो नल एंड वॉइड होगा। ठीक है, वो नल एंड वॉइड होगा। आगे आ जाते हैं, अब पढ़ लेते हैं इंसॉल्वेंसी। तो सेक्शन 34 हमें इंसॉल्वेंसी ऑफ पार्टनर बताता है। जब कोई पार्टनर इंसॉल्वेंट डिक्लेयर कर दिया जाता है कोर्ट द्वारा तो वो पार्टनर नहीं होता, उस टाइम पे वो पार्टनरशिप से उसे बाहर निकाल दिया जाता है और उसकी जितनी भी जायदाद होती है, उसकी जितनी भी ज़मीन जायदाद होती है वो जो है सीज़ कर ली जाती है लिक्विडेटर द्वारा, और वो लिक्विडेटर जो है वो कोर्ट द्वारा अपॉइंट किया जाता है। ठीक है, इसमें अब आगे पढ़ लेते हैं। जो पार्टनरशिप होती है वो उसी टाइम पे ही ख़त्म हो जाती है जब कोर्ट उस पार्टनर को इंसॉल्वेंसी, जब वो दिवालिया घोषित कर देती है, तब उसी टाइम पे वो पार्टनरशिप सीज़ हो जाती है। अब पढ़ लेते हैं section number thirty five. Section number thirty five हमें बताता है liability of estate of a deceased person. तो 35 में हमें बता रखा है कि जब एक पार्टनर, जब एक पार्टनरशिप ख़त्म हो जाती है या फिर डेथ हो जाती है उस पार्टनर की, तो उस टाइम पे जो भी उन्होंने एग्रीमेंट या कॉन्ट्रैक्ट किया हुआ होता है, पार्टनर्स के बीच में जो भी एग्रीमेंट या कॉन्ट्रैक्ट किया हुआ होता है कि या तो, या तो वो उसको पार्टनरशिप को कंटिन्यू करेंगे। अगर मान लीजिए ए बी और सी है, अगर मान लीजिए ए बी और सी है और सी की डेथ हो जाती है, तो ए और बी के पास जब इन्होंने पार्टनरशिप करी थी तो उसने, इन्होंने उस टाइम पे कॉन्ट्रैक्ट में लिखा होगा कि अगर डेथ हो जाती है तो या तो वो कंटिन्यू करेंगे या फिर वो इस पार्टनरशिप को, अ, आगे, अ, कंटिन्यू करेंगे या फिर उस पार्टनरशिप को डेथ के टाइम पे ही ख़त्म कर देंगे। ठीक है, तो उस टाइम पे जो, अ, सी की जब डेथ हो गई है तो उस, उस टाइम पे अगर वो कंटिन्यू करते हैं उस बिज़नेस को, तो वो उस पर्सन का जो, अ, पहले की जो उसकी ज़मीन जायदाद थी सी की, वो उस पर्सन को उसके या तो रिप्रेजेंटेटिव को दे देंगे या फिर उसके, उस, उस ज़मीन जायदाद को वो फर्म के लिए भी ख़रीद सकते हैं। अब पढ़ लेते हैं thirty six, liability of outgoing partner. तो आउटगोइंग पार्टनर जो होता है वो रेस्ट्रिक्ट किया जाता है कुछ काम करने के लिए। ठीक है, वो क्या काम होते हैं कि या तो एक तो वो फर्म का नाम यूज़ नहीं करेगा अपने लिए, ठीक है, और वो अपने आप को रिप्रेजेंट नहीं करेगा, ठीक है, as a partner, as a partner वो अपने आप को रिप्रेजेंट नहीं करता है, और वो कस्टमर, और वो कोई भी कस्टमर को नहीं बनाएगा जो कि उसके द्वारा बनाए गए हों, या फिर या फिर उसको ही, उसको पार्टनर को कस्टमर नहीं बनाया जाएगा। ठीक है, आउटगोइंग पार्टनर जो होता है, आगे आ जाते हैं। तो ये जो हमारा आउटगोइंग पार्टनर होता है ये एक एग्रीमेंट में आ जाता है कि ये पार्टनर जो है कोई भी बिजनेस एक्टिविटी या बिजनेस के सिमिलर एक्टिविटी नहीं करेगा कोई स्पेसिफिक पीरियड ऑफ टाइम तक। मगर जब वो स्पेसिफिक पीरियड ख़त्म हो जाता है, वो निश्चित समय ख़त्म हो जाता है, तो उस टाइम पे ये आउटगोइंग पार्टनर को अलाउ कर दिया जाता है कि जो भी बिजनेस एक्टिविटी है उसको आप कैरी ऑन कर सकते हैं या फिर उसको आप एडवर्टाइज भी कर सकते हैं। अब लाइबिलिटी पढ़ लेते हैं आउटगोइंग पार्टनर की, जो हमें थर्टी सेवन में बता रखी है। थर्टी सेवन हमें बताता है कि जब कोई पार्टनर, जब कोई आउटगोइंग पार्टनर सीज हो जाता है वो पार्टनर बनने के लिए या फिर मर जाता है, तो रिमेनिंग पार्टनर क्या कहते हैं, रिमेनिंग पार्टनर उसके बिना भी पार्टनर्स को, पार्टनरशिप को कंटिन्यू कर सकते हैं और जो जो उनके प्रॉफिट उसके द्वारा जो भी अर्न किया गया था वो उस पार्टनर को नहीं देते हैं। ठीक है, और इसमें जो भी जो भी इसमें शेयर होता है वो छः परसेंट पर एनम का शेयर इसमें मिलता है उसकी प्रॉपर्टी के ऊपर, जो जो जिसकी डेथ हो जाती है पार्टनर की। अब पढ़ लेते हैं डिसोल्यूशन ऑफ फर्म। तो डिसोल्यूशन ऑफ फर्म हमें दो सेक्शन में दे रखा है, एक तो है फोर्टी और एक है फोर्टी वन। तो पहला तो है डिसोल्यूशन बाय एग्रीमेंट। जब आप एग्रीमेंट द्वारा डिसोल्यूशन करते हैं, जब आप डिसोल् ख़त्म कर देते हैं एग्रीमेंट द्वारा, तब सेक्शन फोर्टी में दे रखा है और कंपलसरी फोर्टी वन में दे रखा है। डिसोल्यूशन या जब कोई सर्टेन कंटिजेंसी हो जाती है तब फोर्टी टू में हमें दे रखा है। और डिसोल्यूशन बाय नोटिस जो है पार्टनरशिप विल का डिसोल्यूशन सेक्शन फोर्टी थ्री में दे रखा है और कोर्ट द्वारा डिसोल्यूशन सेक्शन फोर्टी फोर में हमें दे रखा है। तो एक एक करके सारे पढ़ लेते हैं। सेक्शन फोर्टी में बता रखा है कि डिसोल्यूशन कब किया जाएगा। एग्रीमेंट द्वारा जब डिसोल्यूशन किया जाएगा तो उस टाइम पे कंसेंट लेनी होती है पार्टनर्स की। दूसरा हमें सेक्शन फोर्टी वन बता रखा है कंपलसरी डिसोल्यूशन, अगर सारे, अगर कोई एक पार्टनर या सारा सारे के सारे पार्टनर इंसॉल्वेंट हो जाते हैं तो कंपलसरी डिसोल्यूशन होता ही होता है, जब करना ही पड़ता है कंपलसरी डिसोल्यूशन, उसे ही हम कंपलसरी, जब मान लीजिए दिवालिया घोषित हो जाता है कोई एक पार्टनर तो उस टाइम पे करना ही पड़ता है उस पार्टनरशिप को ख़त्म। और अगर मान लीजिए कोई एक ऐसा इवेंट हो जाता है, मान लीजिए ए बी और सी ने ए बी और सी ने एक बिजनेस बिजनेस करा कि हम गन का बिजनेस करते हैं, ठीक है, हम गन का बिजनेस करते हैं, मगर गवर्नमेंट ने, गवर्नमेंट ने गन का बिजनेस जो है अनलॉफुल डिक्लेयर कर दिया, तो उस टाइम पे इन्हें ये अपनी पार्टनरशिप को डिसॉल्व करना पड़ेगा, ख़त्म करना पड़ेगा। सेक्शन 42 आ जाता है। अब सेक्शन 42 में हमें बता रखा है कि जब कोई कोई कंटेंजेंसी हो जाती है, जब कोई दुर्घटना हो जाती है या कोई बात हो जाती है, इस तब जब कोई चीज़ हो जाती है तब सेक्शन 42 में बता रखा है कि डिसोल्यूशन हो जाता है फर्म का। तो इसमें इसमें पहला हमारा पॉइंट है कि जब जब क्या कहते हैं एग्रीमेंट में ही बता रखा हो कि हमारी जो पार्टनरशिप है वो एक निश्चित समय तक चलेगी और उसके बाद वो एक्सपायर हो जाएगी, तब डिज़ोल्व हो जाती है। और अगर और अगर क्या कहते हैं डेथ हो जाती है पार्टनर की तो भी डिज़ोल्व करनी पड़ती है, या फिर पार्टनर को अगर इंसॉल्वेंट घोषित कर दिया है तो भी उस पार्टनरशिप को डिज़ोल्व करना पड़ेगा। या फिर और एक बात और बता रखी है इसमें कि if constituted to carry out one or more adventures or undertaking by completion thereof, तो जब पार्टनरशिप कंप्लीट हो जाएगी उस टाइम पे भी डिज़ोल्व करना पड़ता है, ठीक है। अब हम आ जाते हैं section 43 dissolution of partnership at will. तो पार्टनरशिप एट will को नोटिस द्वारा क्या कहते हैं डिज़ोल्व कर सकते हैं जब ए, एक पार्टनर बाकी सब पार्टनर को नोटिस दे देता है राइटिंग में, और उसकी जो इंटेंशन होती है उस नोटिस में वो लिखी हुई होनी चाहिए, तो उस टाइम पे वो उस तो उस टाइम पे वो डिज़ोल्व हो सकती है। और जो पार्टनरशिप फर्म होती है उसमें नोटिस में मेंशन की हुई होती है कि इस डेट पे वो इस डेट पे हम एक फिक्स्ड डेट पे इस इस पार्टनरशिप को डिज़ोल्व कर देंगे। और अगर मान लीजिए कोई भी डेट मेंशन नहीं है तो जब एक्सपायरी होगी जैसे, तो अगर मान लीजिए कोई भी डेट नहीं है उस नोटिस पे, तो जैसे ही नोटिस दिया गया है, नोटिस देने के तुरंत बाद ही उस पार्टनरशिप को डिज़ोल्व कर दिया जाएगा। आगे आ जाते हैं डिसोल्यूशन बाय कोर्ट सेक्शन 44। तो इसमें हमें सेक्शन 44 में बता रखा है dissolution of court, dissolution by court. तो कोर्ट जो है कब कब कह सकती है कि इस पार्टनरशिप को आप डिसॉल्व कर दीजिए। तो जब कोई पार्टनर अनसाउंड हो जाता है या वो पागल हो जाता है, इंसेन हो जाता है, तो उस टाइम पे कोर्ट पार्टनरशिप को डिसॉल्व करवा सकती है। या फिर कोई पार्टनर परमानेंटली इनकेपेबल हो जाता है, अपनी ड्यूटीज़ नहीं कर पाता है वो परमानेंटली इनकेपेबल, या मान लीजिए उसके हाथ कट गया या पैर टूट गया तो वो उस उस काम को वो नहीं कर पाएगा तो उस टाइम पे वो पार्टनर नहीं, तो उस टाइम पे डिसॉल्व कर दी जाती है, या फिर कोर्ट ने गिल्टी गिल्टी उसे साबित कर दिया है कि इस, कि ये गिल्टी है कोई अनलॉफुल काम करने के लिए, तो उस टाइम पे उस पार्टनरशिप को डिसॉल्व कर दिया जाता है। और पार्टनर्स अगर अगर पार्टनर क्या कहते हैं किसी एग्रीमेंट का ब्रीच कर देते हैं, ठीक है, तो उस टाइम पे भी कोर्ट द्वारा उस पार्टनरशिप को डिसॉल्व कर दिया जाता है। तो वो एग्रीमेंट क्या क्या हो सकते हैं, या तो वो मैनेजमेंट ऑफ अफेयर का एग्रीमेंट होगा, या फिर वो बिज़नेस से रिलेटेड कोई होगा, या फिर कोई ऐसा कंडक्ट होता है जो कि बिज़नेस से रिलेटेड बिज़नेस से रिलेटेड होता है और वो क्या कहते हैं प्रैक्टिस किया जाता है पार्टनर्स द्वारा डे टू डे। ठीक है, अब इसका इफ़ेक्ट पढ़ लेते हैं। डिसोल्यूशन का इफ़ेक्ट क्या होता है कि जो अथॉरिटी होती है पार्टनर्स की, जो जो पार्टनर्स की अथॉरिटी होती है वो तब तक ही चलती है जब तक बिजनेस जब तक बिजनेस को वो वाइंड अप नहीं कर लेते हैं। वाइंड अप एक अलग चीज़ होती है और डिसोल्यूशन एक अलग चीज़ होती है। ठीक है, जो एक एक पार्टनर होता है वो सब के सब डिसोल्यूशन के टाइम पे सब के सब एक इक्विटेबल लियन जो जो उनका प्रॉफिट जो जो उनका शेयर था उसी शेयर के हिसाब से उन्हें प्रॉफिट मिलता है। ठीक है, कंटिन्यूइंग लाइबिलिटी पढ़ लेते हैं पार्टनर्स की, आगे आ जाते हैं। कंटिन्यूइंग लाइबिलिटी क्या होती है पार्टनर्स की? एक ही लाइबिलिटी होती है जो कि नोटिस, जो जब तक डिसोल्यूशन नहीं दिया जाता है तब तक जो डिसोल्यूशन का नोटिस है जब दिया जाता है तभी तक वो ये लाइबिलिटी रहती है। और ये जो लाइबिलिटी होती है ये सभी के लिए होती है और ये वाइंडिंग अप ऑफ बिजनेस के लिए भी होती है। ये इस, इसमें अथॉरिटी दी जाती है कि वाइंडिंग अप के बाद आप कोई न्यू ट्रांजैक्शन नहीं करेंगे। ठीक है, इसमें जो होता है डिसोल्यूशन के बाद पार्टनर्स को प्रीमियम दिया जाता है कि पार्टनर्स के पास क्या कहते हैं एक राइट रहता है प्रीमियम लेने का। तो इसमें प्रीमियम कैसे दिया जाता है कि उन्हें जो भी उन्होंने कैपिटल में इन्वेस्टमेंट की थी उस हिसाब से उन्हें प्रीमियम दिया जाता है। और जब डिसोल्यूशन किया जाता है तो उस टाइम पे पार्टनर्स जो है अपने रेशियो और प्रपोर्शन के हिसाब से प्रीमियम मांग सकते हैं जो कि उन्होंने फ़िक्स किया था या फिक्स किया था उन्होंने एग्रीमेंट द्वारा उस टाइम पे जब डिज़ोल्व या एक्सपायर होती है। और ये तीन केसेस में पार्टनर्स को प्रीमियम नहीं मिलता है। अब ये तीन केस पढ़ लेते हैं। तो इसमें क्या पहला केस है कि जहाँ पे पार्टनरशिप को डिज़ोल्व किया जा रहा है एग्रीमेंट द्वारा, उस टाइम पे पार्टनर्स को प्रीमियम नहीं मिलता है। और अगर मान लीजिए सेकंड किसी पार्टनर ने मिसकंडक्ट कर दिया है दूसरी पार्टी को दूसरी पार्टी को, तो उस टाइम पे भी प्रीमियम नहीं मिलेगा। और जब पार्टनर की डेथ हो जाती है तो उस टाइम पे भी उस पार्टनर को प्रीमियम नहीं मिलता है। अब आ जाते हैं कि उस settlement of account on dissolution. तो इस टाइम पे जब पार्टनरशिप को जब पार्टनरशिप को डिज़ोल्व कर देते हैं तो उस टाइम पे जो अकाउंट होते हैं उनको सेटल किया जाता है। तो इसमें जो भी लॉस होते हैं वो सबसे पहले अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट में से निकाले जाते हैं। ये अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट जो है कैपिटल होता है और अगर कैपिटल भी नहीं बचती है वो अगर वो कैपिटल भी नहीं बचती है तो उन पार्टनर का जो प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो था उस उस प्रॉफिट में से ये लॉस को रिकवर किया जाता है। आगे आ जाते हैं इसमें। तो इसमें आगे आ गए हैं हम। तो जो भी एसेट होंगे फर्म के तो उन एसेट को, उन एसेट को जो है लॉस के लिए रिकवर लॉस के लिए रिकवर लॉस के लिए उन्हें बेच, बेचा जा सकता है। और वो जो पार्टनर होंगे उनका पहले तो जो उनका प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो है उसी में ही उस जो एसेट बिके हैं उन, उसी हिसाब से उसे उनको लॉस रिकवर करना पड़ेगा। और ये जो है एसेट कब कब बेचे जाते हैं, जब आउटसाइड क्रेडिटर्स को पे करना हो या फिर जो रीपे करना पड़े एडवांस को जो पार्टनर ने दिया था, या फिर कैपिटल को रीपे करने के लिए उस टाइम पे भी एसेट को बेचा जा सकता है। और अगर उस टाइम पे कोई अगर अमाउंट बचता है तो वो अमाउंट जो है प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में डिवाइड कर लिया जाता है। और जो मान लीजिए लॉस हो जाता है, अगर मान लीजिए लॉस हो गया है इंसॉल्वेंसी के द्वारा, तो उस केस में क्या होगा, तो उस केस में इंसॉल्वेंट इंसॉल्वेंट जो पार्टनर हुआ है वो उस पार्टनर की डेफिशिएंसी को भरेंगे सॉल्वेंट पार्टनर। तो सॉल्वेंट पार्टनर जो है इंसॉल्वेंट पार्टनर की डेफिशिएंसी को भरते हैं और जिस रेशियो में उन्होंने कैपिटल शेयर करी है उसी रेशियो में वो कैश को दे देते हैं या फिर जो भी एसेट होते हैं उसको क्या कहते हैं दे देते हैं। और सेकंड हमें बता रखा है कि इसमें जो भी एसेट होंगे अवेलेबल वो सब पार्टनर उसे सॉल्वेंट पार्टनर जो है वो अपने प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में डिवाइड कर लेंगे। अगर आप मेरी वीडियो यहाँ तक देख रहे हैं तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप मेरे चैनल को लाइक कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं और इसे अगर इसे आप शेयर भी कर सकते हैं। Thank you.